जय माता दी दोस्तों, pujashakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है लव रीडिंग, जो कि बहुत सवाल आ रहे थे, तो इनके लिए हम लेकर आए हैं टाइमलेस लव रीडिंग। क्या आपका सच्चा प्यार आपको मिलेगा, क्या आपका रिलेशनशिप शादी तक जाएगा और कितने महीने या कितने समय में आपको जो है सक्सेस आपके लव रिलेशन में मिलेगी। क्योंकि लव रीडिंग के लिए काफ़ी सवाल आ रहे थे, तो ये जो वीडियो है उन सभी के लिए जो इस समय रिलेशनशिप में है। आप अपने पार्टनर का नाम ग्यारह बार बोलिए और उसके बाद जो भी नंबर, कलर या हार्ट आपको अट्रैक्ट कर रहा है उसकी तरफ फोकस करिए। चाहे तो इस समय पर वीडियो को पॉज कर दीजिए और वीडियो पॉज करने के बाद जो है आप सच्चे मन से और हो सके तो एकांत में जहाँ पर कोई इस समय ना हो आपके साथ, किसी की वाइब्रेशंस आपके साथ कनेक्ट ना हो रही हो, उस समय पर उस जगह पर बैठकर जो है आप पूछें। और जब आपको लगे कि हाँ आप कंफर्टेबल हैं जो भी रीडिंग के लिए, तो डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उस पाइल पे क्लिक कीजिए, तो आप डायरेक्ट जो है उस रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। तो हम जो है इस समय पर आपको जो भी नंबर, कलर्स या हार्ट अट्रैक्ट कर रहा है उसी की तरफ फोकस करते हुए रीडिंग को आगे देखिए। तो जैसे आप सभी देख रहे हैं यहाँ पर वन, टू और थ्री रीडिंग्स रखे हुए हैं सामने। आपने आशा है जो पायल है वो चुन लिया होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे नंबर वन वालों की, जिन्होंने नंबर वन पायल चुना था। क्या कहती है tarot reading लव रीडिंग के लिए, लव रिलेशनशिप के लिए, रिलेशनशिप में क्या इन्हें सक्सेस मिलेगी, कैसा रहेगा इनका आने वाला समय, किन वजहों से जो है अगर कुछ दिक्कतें आई हैं तो किस वजह से आई हैं। तो पहला जैसा आप यहाँ एंजल कार्ड देख रहे हैं तो ये वेटिंग का कार्ड दिखा रहा है। शायद आप काफ़ी समय से किसी चीज़ के लिए वेट कर रहे हैं और यहाँ पर जो है थोड़ा सा झगड़े का, गुस्से का कार्ड मुझे दिखाई दे रहा है या वाद विवाद का कार्ड दिखाई दे रहा है। शायद पास्ट में आपका कोई ऐसा झगड़ा हुआ है जिसका इफेक्ट जो है अभी करंट रिलेशनशिप पर पड़ रहा है। और यहाँ पर जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी आपके पार्टनर की दिखाई दे रही है, थोड़ी गुस्से वाली, थोड़ी अकड़ वाली और थोड़ी ऐसी जो कि झुकने को तैयार नहीं है। और यहाँ पर जो टाइमिंग है कि किस समय तक सच्चे प्यार को प्राप्त कर सकेंगे या रिलेशनशिप में कब तक सक्सेस मिलेगी, तो परफेक्ट टाइमिंग जो है एक महीने के बाद आएगी और उसके बाद जो है आपको चीज़ों में सुधार आता हुआ दिखाई देगा। परंतु जहाँ तक आपकी पार्टनर की बात की जाए इस रिलेशनशिप को लेकर, तो थोड़ी सी उनमें जो है एक अहम बहुत है, मैं बहुत है, जैसे रहता है ना कि झुकना नहीं चाह रहे हैं परंतु रिलेशनशिप में रहना चाह रहे हैं और चीज़ों को समझे बिना जो चाह रहे हैं कि काम बनते जाएं, तो वो नहीं होगा। उसके लिए थोड़ा सा जो है झुकने की ज़रूरत पड़ेगी। आपके पार्टनर में जो थोड़ी एक गुस्से की या थोड़ी सी जल्दबाजी की आदत है उसमें थोड़ा सुधार लाना होगा। इमोशंस पे अगर बात करें तो आपके पार्टनर में इस समय पर बिल्कुल भी इमोशंस जो हैं रिलेशनशिप को लेकर बिल्कुल भी सौम्य या सॉफ्ट नहीं दिख रहे हैं, वो बहुत हार्श रिलेशन जो इमोशंस है वो दिखाई दे रहे हैं। और जो पास्ट में झगड़ा हुआ उसका इफेक्ट जो इस समय पर पड़ रहा है या इस समय पर जो वेटिंग पीरियड, क्योंकि फर्स्ट कार्ड जो था एक किसी चीज़ को लेकर वेटिंग का दिखा रहा था, किसी चीज़ की चीज़ का समय का इंतज़ार आप करते हुए दिखाई दे रहे हैं, या ये हो सकता है मैरिज के लिए इंतज़ार हो या रिलेशनशिप में सुधार के लिए इंतज़ार हो, परंतु किसी समय किसी चीज़ का इंतज़ार आपके मन में है जिसको आप पूरा करना चाह रहे हैं। तो एक महीने के बाद जो है परफेक्ट टाइमिंग बनेगा, जिस समय पर आप राइट टाइम कह सकते हैं। मूव, अगर आप मूव फॉरवर्ड होना चाहते हैं तो उसके लिए भी, और अगर इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहते हैं उसके लिए भी एक महीने के बाद का जो समय रहेगा परफेक्ट टाइमिंग रहेगी सिचुएशन को समझने के लिए, झगड़े को सुलझाने के लिए, या आगे बातचीत करने के लिए, विवाह के लिए, या रिलेशनशिप में आगे सक्सेस पाने के लिए। तो नंबर पाइल जो वन नंबर के पाइल वाले थे उन सभी के लिए अभी यही मैं कहूँगी कि आपकी पार्टनर की तरफ से जो भी चीज़ें बहुत ज़्यादा हार्ड दिखाई दे रही हैं उनमें सुधार लाना थोड़ा मुश्किल है, परंतु हाँ आप अगर वेट कर सकते हैं तो एक महीने तक वेट करिए, क्योंकि जो आपके पार्टनर का बिहेवियर है उसमें सुधार नहीं आएगा, वो बिहेवियर इनका ऐसा ही रहेगा आने वाले समय में भी। तो अगर आप मूव फॉरवर्ड होना चाहते हैं, रिलेशनशिप से छूटना चाहते हैं, तो भी आपका एक महीने का समय आपको एटलीस्ट लगेगा इस रिलेशनशिप से पूरी तरीके से बाहर निकलने में। और अगर आप सुधार चाहते हैं तो भी आपको एक महीने का समय लगेगा। परंतु अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर में इमोशन सॉफ्ट होंगे तो बिल्कुल नहीं होंगे, वो इमोशनली बिल्कुल भी जो है सॉफ्टनेस नहीं दिखाएंगे, ख़ास तौर पर इस रिलेशनशिप में। उनका बिहेवियर जैसे पास चीज़ों में था, झगड़े का था या वाद विवाद का था, चाहे यहाँ मुझे थोड़ा जो है अग्रेशन दिखाई दे रहा, तो वो भी आगे भी दिखाई देगा और वो आगे आप फेस भी करना पड़ेगा आपको। तो आप अगर रिलेशनशिप में अभी सोच रहे हैं आगे बढ़ने की, तो मैं कहूँगी कि एक महीने तक का वेट करें, चीज़ों को थोड़ा पक्ष में आने दें और आपको एक जो चीज़ें हैं सामने कंटिन्यू दिखने लगेंगी, उसके बाद डिसीजन ले तो ज़्यादा अच्छा होगा कि आपको विवाह में जाना है या आपको रिलेशनशिप को आगे करना है या आपको मूव फॉरवर्ड होना है। तो वो पूरा टिपिकली आप पर होगा, आपको थोड़ा वेट करने की ज़रूरत है और कम से कम गुड टाइम देने की ज़रूरत है इस रिलेशनशिप को। क्योंकि हमने जैसे पहले देखा था कि वेटिंग का जो कार्ड था उसके जस्ट बाद परफेक्ट टाइमिंग का एक कार्ड निकला था, तो परफेक्ट टाइमिंग जो ये है वो है मूव फॉरवर्ड अगर आप होना चाहते हैं, क्योंकि जो झगड़े हैं वो आने वाले समय में भी आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आप अभी एक रिलेशनशिप में हैं या अगर आपके पार्टनर की तरफ से अग्रेशन दिखाई दे रहा है तो आपको उस चीज़ के लिए थोड़ा वेट करना होगा। जहाँ तक विवाह की बात है तो यहाँ पर विवाह के अभी चांसेस दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्योंकि आपके पार्टनर की तरफ से कोई भी जो इमोशंस में प्यार है या एक सॉफ्टनेस है वो बिल्कुल भी कार्ड्स में बिल्कुल दिखाई नहीं दी। बहुत हार्ड और बहुत अग्रेशन वाले आपके पार्टनर का एक नेचर दिखाई दे रहा है। इस रिलेशनशिप को लेकर भी वो बहुत ईजी वे में जा रहे हैं, तो आपको थोड़ा वेट करना होगा। tarot यही सलाह दे रहे हैं, एंजल्स यही सलाह दे रहे हैं कि अपने आप को थोड़ा समय दीजिए, रिलेशनशिप को थोड़ा समय दीजिए, उसके बाद ही आगे जो फ्यूचर में आप सोचना चाह रहे हैं उसके बारे में सोचें, नहीं तो आप बहुत जल्दबाजी कर लेंगे और इसके शायद परिणाम जो होंगे आप पास्ट में देख चुकी हैं, झगड़े, शक और यहाँ तक कि अग्रेशन जो है आपको पूरी तरीके से आने वाले कुछ समय में भी दिखाई देगा। तो आशा है नंबर वन वालों को उनकी रीडिंग पसंद आई होगी। अगर आप अपनी पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो आप हमारी website W W dot pujashakti डॉट कॉम पर जाकर भी करवा सकते हैं। अब हम बात करेंगे हमारी नेक्स्ट पाइल की, जो कि है नंबर टू। जिन्होंने भी नंबर टू चुना था, क्या उन्हें उनके जीवन में सच्चा प्यार प्राप्त होगा या उनके क्या कहते हैं सितारे आने वाले कुछ समय में कैसे उनके हालचाल रहेंगे या जीवन में क्या उन्हें वो सभी चीज़ें प्राप्त होंगी जो वो चाह रहे हैं। तो यहाँ पर जो है नंबर टू वालों के लिए, जो नंबर टू पाइल्स वालों के लिए कार्ड निकले हैं, बहुत पॉजिटिव कार्ड निकले हैं। जैसे हम देख लेते हैं कि अभी इस समय पर सिचुएशन में थोड़ा सा आप बहुत ज़्यादा चीज़ों में उलझे हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको लग रहा है कि आपका कार्य शायद नहीं बनेगा, बहुत ज़्यादा जो है दबाव में यहाँ दिखाई देने, शायद इस वजह से आपको काफ़ी परेशानी आ रही है, मानसिक चिंताएं काफ़ी दिखाई दे रही हैं और परेशानियां काफ़ी हैं आपके स-, इस समय पर। आप अपने कंधों पर जो है एक तरीके से बहुत ज़्यादा बोझ फील कर रहे हैं, परंतु 10 से 15 दिन के बाद जो है थोड़ा-थोड़ा आप में सुधार आने लगेगा। और जहाँ तक सच्चा प्यार मिलने की बात है तो बहुत पॉजिटिव कार्ड जो एंजल्स ने दिया है कि आपके सोलमेट जो है आपको कॉल कर रहे हैं, यानी कि एंजल्स की तरफ से ये इशारा है कि आपकी जो प्रेयर्स हैं, जो भी आपने अफर्मेशंस दी थी, जो भी आपने विजुअलाइज किया था अपने प्यार को लेकर, अपनी आने वाले फ्यूचर को लेकर, जो भी आपने एक चीज़ें अपने दिमाग में तैयार की थी, वो सब आपको मिलेंगी और वो सब मैनिफेस्ट जो आपने किया था इकट्ठा होकर आपको बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स देने वाली हैं। नंबर टू पाइल्स वालों के लिए ये लव रीडिंग जो है बहुत पॉजिटिव निकली है। टेन डेज़ के बाद जो है आपको सुधार चीज़ों में आता हुआ दिखाई देगा। अभी इस समय पर आप जो चिंताएं लेकर बैठे हैं, एक तरीके से एक आ, कोई डर, अनचाहा सा डर आपको रिलेशनशिप में लग रहा है कि आगे क्या होगा या फ्यूचर क्या होगा, आपके शायद काफ़ी सवाल है मन के अंदर जो कि आपको काफ़ी चिंताएं दे रहे हैं। परंतु जो एंड कार्ड फ्यूचर का निकला है वो सबसे अच्छा कार्ड निकला है सेवन ऑफ कप का, जो कि ये बता रहा है कि आपकी जो भी विश इस रिलेशनशिप को लेकर है वो ज़रूर पूरी होगी और आपको आने वाले समय में जो है, अगर आप अभी इस समय विवाह बंधन में नहीं बने हैं तो डेफिनेटली आपका विवाह जो है आपके पार्टनर के साथ होगा। परंतु आपको कैसे सिचुएशन के साथ हैंडल करना है, तो इस सिचुएशन में आपको सिर्फ आप जो खुद हैं, ऑथेंटिक खुद हैं, जो आप अपने आप में हैं वही बने रहे, किसी और के कहने पर अपने आप को चेंज ना करें, क्योंकि आपके अंदर यहाँ पर मुझे कार्ड्स के थ्रू दिखाई दे रहा है कि बहुत अच्छी पावर, स्पिरिचुअल पावर्स है, आप काफ़ी यहाँ पर जो है आध्यात्मिक जुड़े हुए दिख रहे हैं शायद आपके पास कर्मास के कारण। तो वही चीज़ें जो है आपको इस जन्म में, और मुझे जहाँ तक दिखाई दे रहा है जो सोलमेट आपको अभी इस समय पर मिले हैं शायद आपके पिछले कर्मों के कारण ही मिले हैं और काफ़ी पॉजिटिविटी ही दिखाई दे रही है इन रिलेशनशिप में। तो अगर आप अभी चाह रहे हैं कि रिलेशनशिप आगे बढ़ाएं या विवाह बंधन में जाए तो डेफिनेटली आप आगे जा सकते हैं, विवाह बंधन में बंध भी सकते हैं और इस रिलेशनशिप को आगे आने वाले फ्यूचर में बहुत अच्छे रूप में देख सकते हैं। और जहाँ तक बात है चिंताओं की, तो वो चिंताएं जैसे मैंने कहा 10 से 15 दिन के अंदर आपको खुद एक ऐसी खबर मिलेगी जिसके बाद आपको अपने आप रास्ता मिलने लगेगा कि कैसे आप आगे मूव हो या आप कैसे इन चीज़ों में और सुधार ला सकते हैं। परंतु जहाँ तक एंजल्स ने आपको कहा है कि आप अपने आप में जैसे हैं वैसे ही रहें, बिल्कुल भी बदलाव ना लेके आए, यही सबसे बेस्ट रेमेडी रहेगी रिलेशनशिप में सुधार के लिए।
आपको जो चीज़ अच्छी लगती है वो अच्छी लगती है तो कहें, जो नहीं लगती है उसे भी कहें। क्या आप अपने रिलेशनशिप में कैसा सुधार चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं अपने पार्टनर के साथ, उस चीज़ों के बारे में डिस्कस करें। क्या चीज़ें आपको पसंद हैं उन चीज़ों के बारे में भी डिस्कस करें। वही एक जो बॉन्डिंग है आपके जीवन में आपको बहुत आगे तक लेकर जाएगी। और जहाँ तक पॉजिटिविटी है पूरे कार्ड्स में दिखाई दे रही है। जैसे मैंने कहा कप्स पूरे भरे हुए हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि इस समय पर मैनिफेस्ट कीजिए, इस समय पर पूछिए आप क्या चाह रहे हैं, क्योंकि आपको इस रिलेशनशिप से आगे आने वाले समय में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी मिलेगी। आगे फ्यूचर में आपको बहुत लव भी मिलेगा, केयर भी मिलेगी और मनी रिलेटेड भी चीज़ें आपके पक्ष में आती हुई दिखाई दे रही हैं। कि एक तरीके से कहते हैं कि रिलेशनशिप से गुड लक ज़रूर आएगा आपकी लाइफ में, क्योंकि बॉन्डिंग बहुत अच्छी दिखाई दे रही है पार्टनर के साथ में, सोलमेट दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कार्ड जो था एंजल्स की तरफ से वो भी सोलमेट का ही कार्ड निकला था, जो कि ये बता रहा था कि जो भी अफर्मेशंस और जो भी आपने सोचा है वही सभी हेल्प कर रही है आप दोनों को एक साथ मिलने के लिए, क्योंकि दोनों ही जो सोल्स है, आपकी सोल और आपके पार्टनर की सोल, दोनों ही एक्चुअली चाह रहे हैं कि इस रिलेशनशिप को हम जो है विवाह बंधन तक लेके जाएं या आगे तक लेके जाएं, जो कि बहुत एक क्यूटनेस भी है, प्यार भी है और बहुत डीपनेस भी है आप, आप दोनों के रिलेशनशिप में। तो नंबर टू वालों के लिए काफ़ी अच्छे कार्ड निकले हैं, काफ़ी लकी कार्ड निकले हैं, काफ़ी जो कहूँगी कि पॉजिटिव वाइब्स के साथ कार्ड निकले हैं और दो से तीन कार्ड ऐसे हैं जो कि प्यार के मामले में काफ़ी लकी हैं। तो ये बहुत अच्छा मामला है और मैं यही कहूँगी कि अगर आप विवाह बंधन तक जाने की सोच रहे हैं तो आप जा सकते हैं। आशा है नंबर टू वालों को ये रीडिंग पसंद आई होगी। अगर आप अपनी पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो आप हमारी website W W dot pujashakti S dot com dot com पर जाकर जो है अपनी पर्सनल रीडिंग भी करा सकते हैं। तो धन्यवाद नंबर टू वालों के लिए। अब हम बात करेंगे नंबर थ्री पाइल वालों के लिए क्या कहती है इनकी लव रीडिंग और कैसा रहेगा इनका आने वाला समय, इनके सोलमेट के साथ इनकी कैसी रहेगी बॉन्डिंग, क्या इन्हें सफलता इनके प्यार में मिलेगी या विवाह बंधन तक ये जो है जाने की सोच सकते हैं। तो सबसे पहला कार्ड जो यहाँ निकला है एंगेजमेंट का कार्ड निकला है, जो कि ये बता रहा है कि लव रिलेशन में तो डेफिनेटली आपको जो है सक्सेस ज़रूर मिलेगी और लव लाइफ में भी आपको जो है आगे चांसेस बहुत अच्छे हैं। परंतु उसके जस्ट बाद जो है थोड़ा टेंशन का कार्ड निकला है, जो कि इस समय पर शायद आपकी सिचुएशन है काफ़ी बंधे हुए महसूस कर रहे हैं, आपको बिल्कुल भी कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। और यहाँ पर जो एक कार्ड निकला है वो किसी थर्ड पर्सन का इन्वॉल्वमेंट का निकला है, शायद शक की वजह भी हो सकती है आपके रिलेशनशिप में झगड़े की इस समय पर, जो कि आपको चिंताएं दे रही है, या किसी थर्ड पर्सन के आने के कारण आप दोनों के रिलेशनशिप में थोड़ा सा मनमुटाव या किसी प्रकार की थोड़ी सी संभावनाएं साथ में बैठती हुई नहीं दिखाई दे रही, जो कि आपको अगर आपकी आगे आने वाले समय में आपका बर्थडे आने वाला है, या जैसे कहते हैं आपकी जो कि जन्म की तारीख होगी उस तारीख के समय पर, जैसे अगर आपका ट्वेंटी अप्रैल को बर्थडे है तो बीस, क्योंकि अप्रैल निकल चुका है, तो जो बीस तारीख आने वाले एक महीने बाद के समय की जो बीस तारीख रहेगी उस समय तक आपको जो है सही सिचुएशन पूरी आंखों के आगे आ जाएगी और जो कि एंजल्स आपका पूरे तरीके से साथ देंगे। यहाँ पर रिलेशनशिप में इंगेजमेंट का कार्ड निकला है, मैरिज का कार्ड निकला है, तो इंगेजमेंट भी एक पॉजिटिव कार्ड होता है, परंतु यहाँ पर किसी थर्ड पर्सन के इन्वॉल्वमेंट का भी कार्ड निकला है, या वो कोई फ्रेंड भी हो सकता है या कोई ऐसा थर्ड पर्सन है जो फैमिली से भी जुड़ा हुआ हो सकता है, जो कि आपके रिलेशनशिप में आकर थोड़ी मन मुटाव की स्थितियां पैदा कर सकता है या कर चुका है, जिसके कारण काफ़ी दिक्कतें इस करंट सिचुएशन में फेस कर रहे हैं। और यहाँ पर जहाँ तक आपके बारे में सोचा जाए तो आप काफ़ी अपने आप को बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, आपको कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, परंतु यहाँ पर एक पॉजिटिव कार्ड ये है जो कि ये बता रहा है कि आने वाले कुछ समय में, जैसे मैंने कहा कि आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर आपका अभी इस आने वाले समय में जन्मदिन आने वाला है तो उस समय तक आपकी सिचुएशन पूरी सॉल्व होगी, या फिर अगर जन्मदिन निकल चुका है आपका तो जो तारीख है आने वाले एक महीने के बाद की उस तारीख पर आप देखिए आपको सिचुएशन उस समय पर हैंडल होती हुई दिखाई देगी। यहाँ पर क्योंकि क्वीन का भी एक कार्ड निकला है जो कि बता रही है कि आप काफ़ी पॉजिटिव हैं रिलेशनशिप को लेकर, किसी थर्ड पर्सन के इन्वॉल्वमेंट के बाद या तो वो सिचुएशन अभी आने वाली है या आ चुके हैं, जिसकी वजह से जो कार्ड है कि यहाँ पे बहुत थोड़ा सा नेगेटिव मैं कहूँगी कि निकला है और उस सिचुएशन से आपको बाहर निकलने में भी एंजल्स ही मदद करेंगे। तो बिल्कुल भी उस चीज़ के लिए आपको दिक्कत जो सोचने वाली बात है या चिंताएं हैं उन चीज़ों को भूल कर आप सिर्फ इस रिलेशनशिप में ध्यान दीजिए। अगर आने वाले समय में आप इस रिलेशनशिप में आगे जाना चाहते हैं तो बिल्कुल जा सकते हैं, परंतु मैं कहूँगी कि एक महीने का समय जो है, जो कि मैंने तारीख आपको बताई, उस समय तक रुकिए, उस समय तक सोचिए और एक अच्छा सा जो पूरी चीज़ें होती है उसको सोच कर वर्कआउट करके ही इस रिलेशनशिप में आगे जाने के बारे में सोचिए। जहाँ तक बात है कि ये रिलेशनशिप आगे तक चलेगा, जी बिल्कुल चलेगा, विवाह बंधन तक भी जा सकता है क्योंकि इंगेजमेंट का कार्ड निकला है और तो विवाह बंधन तक ज़रूर जाएगा ये, परंतु या तो कोई फैमिली मेम्बर बीच में आकर थोड़ा सा मनमुटाव पैदा कर सकता है या कोई फ्रेंड या कोई थर्ड पर्सन आके आप दोनों आप दोनों के बीच में जो है थोड़ा सा मनमुटाव पैदा कर सकता है। तो उस चीज़ के लिए आपको सतर्क रहना होगा। इसके ओवरऑल अगर देखा जाए तो रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव हैं, बहुत अच्छे कार्ड्स निकले हैं जो कि ये बता रहे हैं कि सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी, परंतु थोड़ी सी रुकावट के बाद या थोड़ी सी चिंताओं के बाद। वो वैसे भी होता है, अगर रिलेशनशिप में आप किसी के साथ रहते हैं तो थोड़ा सा मनमुटाव या चिंताएं तो होती हैं, उसके बाद ही सक्सेस मिलती है। अगर हम कोई भी काम करते हैं तो उनमें ये चीज़ें होना, छोटी मोटी चीज़ें बहुत ही आम बातें हैं। परंतु जहाँ तक आपकी जो क्वेश्चन आपने इस समय अपने मन में लिया है या जो सोच कर आपने रीडिंग ली है उसके बारे में या तो आप न्यूमरोलॉजी के हिसाब से देख लीजिए, बीस इक्कीस जो भी आपका जन्म की तारीख हो उसमें एक महीना जोड़कर वो देख लीजिए, आने वाले समय में अगर आपका जन्मदिन आने वाला है तो उस समय तक आप पूरा जवाब जो है आपके सामने क्लियर हो जाएगा। जहाँ तक थर्ड पर्सन की बात है तो अगर आपका कोई बेस्ट फ्रेंड या आपका कोई फैमिली फ्रेंड या आपका कोई घर का ऐसा इंसान है जो कि इस रिलेशनशिप के बारे में बहुत ज़्यादा जानता है, तो अभी इस समय पर थोड़ा आप भी बैकअप करिए और अपनी चीज़ों को ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करने से थोड़ा सा आपको बचना होगा। वहीं अगर आपके पार्टनर के साथ सेम प्रॉब्लम है तो उन्हें भी आगाह कीजिए कि ज़्यादा अपने रिलेशनशिप के बारे में हर किसी को बताने की इस समय पर इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जो कि आपको दिक्कत दे। और जो चीज़ आपको इस समय पर परेशान कर रही है उसका जवाब जो है पॉजिटिव है, यानी कि आपको पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने की सलाह दी जा रही है एंजल्स की तरफ से, जो कि बता रहे हैं कि आप बिल्कुल भी ज़्यादा परेशान ना हो, चिंताएं ना लें, क्योंकि आने वाले समय में आपको पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे और आप आगे जाकर इन चीज़ों के साथ अच्छे से जो है वर्क कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने इस समय पर ये सवाल, इस रीडिंग को लेते हुए सवाल आपके मन में था क्या हम रिलेशनशिप में आगे बढ़ेंगे तो हम क्या शादी तक पहुंचेंगे, विवाह तक पहुंचेंगे, तो जी बिल्कुल आपका विवाह उस व्यक्ति के साथ ज़रूर होगा। तकलीफ़ें ज़रूर आएंगी परंतु विवाह ज़रूर होगा। अगर आप इस समय पर सोच रहे थे कि झगड़े काफ़ी हो गए या बात बिल्कुल बंद हो चुकी है, तो एक महीने का समय दीजिए, आपको जो है अपने आप रास्ते एंजल्स दिखाने लगेंगे। आप इस समय पर जो है मैनिफेस्ट कीजिए, तो ये समय जब फुल मून का समय होगा उस समय पर आप मैनिफेस्ट कीजिए, पूनम का या पूर्णिमा का जो समय होता है उस समय पर सोचिए और उसके बाद आप देखेंगे एक महीने बाद आपको पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। अगर झगड़े इस समय पर चल रहे हैं पार्टनर के साथ तो वो भी अपने आप सॉल्व होंगे, परंतु जैसे मैंने कहा कि अपनी चीज़ें ज़्यादा लोगों के साथ आपको बतानी नहीं है या ज़्यादा ओपन नहीं होना है किसी भी क्लोज रिलेटिव के साथ या किसी फ्रेंड के साथ। तो आशा है नंबर थ्री पाइल वालों को उनकी रीडिंग ज़रूर पसंद आई होगी। ये tarot love reading timeless है, तो आप इस रीडिंग को दोबारा से भी देख सकते हैं और किसी और पाइल को भी चुन सकते हैं। अगर आप हमसे अपनी पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो आप हमारी website W W dot pujashakti S dot com पर जाकर करवा सकते हैं। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद।